शो शुरू करने से पहले एक Lallantop जानकारी। Lallantop पर आप जिन लोगों को देखते हैं, जिन लोगों को सुनते हैं, उनसे मिलना बतियाना चाहते हैं तो आपके लिए खुशखबरी है। ये सारे लोग इकट्ठा होने वाले हैं एक ही जगह। शनिवार 9 अप्रैल शाम 4 बजे से होने जा रहा है इंडिया टुडे हैप्पीनेस फेस्टिवल और Lallantop अड्डा। जगह होगी सुंदर नर्सरी दिल्ली में, हुमायूं के मकबरे के बगल में ये जगह है। यहाँ आपको मिलेंगे सौरभ द्विवेदी और Lallantop के सारे एंकर्स भी। इसके अलावा भी बहुत कुछ होने वाला है। निजामी ब्रदर्स का कमाल है, सलोनी गौर का स्टैंड अप एक्ट होगा। मौके पर पहुंचेंगे तो पूरा आनंद मिलेगा। दिन समय फिर से नोट कीजिए, 9 अप्रैल शाम 4 बजे, सुंदर नर्सरी दिल्ली। ये हुई मिलने मिलाने की बात। अब आज के मुद्दे पर चलते हैं। मामला रूस यूक्रेन युद्ध से जुड़ा है। बूचा शहर में कथित नरसंहार का मामला लगातार चर्चा में है। रूसी राष्ट्रपति Vladimir Putin के खिलाफ वॉर क्राइम्स का मुकदमा चलाने की बात चल रही है। कुछ देशों ने रूसी राजनयिकों को अपने यहां से निकालना शुरू कर दिया है। पश्चिमी देश रूस पर प्रतिबंध बढ़ाते जा रहे हैं और इसी क्रम में अमेरिका ने पुतिन के इनर सर्कल पर शिकंजा कसा है। जिन लोगों पर प्रतिबंध लगाए गए हैं उनमें पुतिन की दो बेटियों का भी नाम है। अभी तक पुतिन ने अपने घर वालों को पर्दे के पीछे रखा, लेकिन हालिया प्रतिबंधों के बाद उनकी चर्चा नए सिरे से शुरू हुई है। आज हम जानेंगे जंग के बीच पुतिन की बेटियों का जिक्र क्यों आ गया और परिवार के लोगों को निशाना बनाने की वजह आखिर क्या है। नमस्ते, मेरा नाम है निखिल और आप देख रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय प्रसंगों पर हमारा खास बुलेटिन Duniyadari. साल 2015 पुतिन एक लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बीच में थे। दुनिया भर के मसलों पर तमाम किस्म के सवाल उनकी तरफ उछाले जा रहे थे। इसी दौरान एक सवाल में उनकी निजी जिंदगी को कुरेदने की कोशिश की गई। उनसे उनकी बेटियों के बारे में सवाल कर दिया गया। पुतिन थोड़े हिचकिचाए, फिर वही किया जो वो बरसों से करते आ रहे थे। उन्होंने उस सवाल को दरकिनार किया, बस इतना कहा, मेरी बेटियां रूस में रहती हैं, उनकी पढ़ाई लिखाई भी रूस में ही हुई है, मुझे उन पर गर्व है। फिर पुतिन कहते हैं कि मैं अपने परिवार के बारे में किसी से चर्चा नहीं करता, हर शख्स को अपने हिसाब से जिंदगी जीने का पूरा अधिकार है। राष्ट्रपति बनने के बाद से ही पुतिन ने अपनी फैमिली को छिपा कर रखा। फिर भी मीडिया रिपोर्ट्स में उनके बारे में गाहे बगाहे खबरें आती रहती हैं। पुतिन के परिवार के बारे में बाहर की दुनिया को क्या-क्या पता है, एक-एक करके जान लेते हैं। पुतिन की पहली शादी उन्नीस सौ तिरासी के साल में हुई ल्युदमिला से। उस समय पुतिन सोवियत संघ की खुफिया एजेंसी केजीबी के एजेंट होते थे। ल्युदमिला एरोफ्लॉट में फ्लाइट अटेंडेंट के तौर पर काम करती थी। पुतिन के साथ उनकी शादी 30 बरस तक चली और 2013 में दोनों अलग हुए, तलाक हुआ। तलाक के बाद पुतिन ने कहा था, यह हमारा साझा फैसला था, अब हम आपस में नहीं मिलते, हमारे रास्ते अलग हो गए हैं। पुतिन और ल्युदमिला की दो बेटियां हैं। कुछ रिपोर्ट्स में संख्या 3 भी बताई जाती है, हालांकि तीसरी संतान के बारे में पब्लिक डोमेन में बहुत जानकारी नहीं है। सबसे बड़ी बेटी का नाम मारिया वोरोनसोवा है। मारिया पुतिना भी इनको कहते हैं। मारिया का जन्म उन्नीस सौ पचासी में हुआ। उन्होंने सेंट पीटर्सबर्ग यूनिवर्सिटी से बायोलॉजी और मॉस्को स्टेट यूनिवर्सिटी से मेडिसिन की पढ़ाई की है। इनकी शादी डच उद्योगपति जेरेड फॉसन से हुई है। जुलाई 2014 तक दोनों नीदरलैंड्स में रह रहे थे। 17 जुलाई 2014 को पूर्वी यूक्रेन पर मलेशियन एयरलाइंस की फ्लाइट एम एच सेवेंटीन पर मिसाइल से हमला हुआ। ये विमान एम्स्टर्डम से कुआलालंपुर जा रहा था और इस हमले में दो सौ अट्ठानवे लोग मारे गए। इस घटना के बाद नीदरलैंड्स में प्रोटेस्ट हुए, मांग की गई कि पुतिन की बेटी को देश से बाहर निकाला जाए। तब से मारिया मॉस्को में रहती हैं, लेकिन उन्हें पब्लिक स्पेस में बहुत ही कम देखा जाता है। वो सरकारी फंड से चलने वाली कई योजनाओं को लीड भी करती हैं, इस आशय की भी जानकारी है। मारिया की तुलना में पुतिन की दूसरी बेटी कैटरीना तिखोनोवा पब्लिक में ज्यादा नजर आती हैं। कैटरीना का जन्म 1986 में हुआ था ईस्ट जर्मनी में। उस समय पुतिन केजीबी के एक एजेंट के तौर पर ईस्ट जर्मनी में ही तैनात किए गए थे। कैटरीना पेशे से एक रॉक एंड रोल डांसर हैं। 2013 में उन्होंने एक इंटरनेशनल इवेंट में एक पार्टनर के साथ पांचवां स्थान हासिल किया था। कैटरीना को रूसी मीडिया में कात्या के नाम से भी जाना जाता है। 2013 में कैटरीना की शादी किरिल शामालोव से हुई। उनका नाम एनर्जी सेक्टर की कई सरकारी कंपनियों से जुड़ा हुआ है, रशियन कंपनीज। किरिल पुतिन के दोस्त निकोलाई के बेटे हैं। 2018 में अमेरिका ने पुतिन के दामाद के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया था। फरवरी 2022 में यूक्रेन पर हमले के बाद से पश्चिमी देश रूस की संपत्तियां जब्त कर रहे हैं। इसी क्रम में फ्रांस में एक लग्जरी विला से दो रूसियों को गिरफ्तार किया गया था। जिस विला में ये लोग रह रहे थे वो किरिल शामालोव के नाम पर ही दर्ज बताया गया। कैटरीना को कुछ समय तक स्टेट टीवी पर भी देखा गया। वो कई बौद्धिक मंचों पर भी नजर आई हैं। हालांकि इस दौरान उन्होंने पुतिन के साथ रिश्ते का कोई जिक्र नहीं किया। पुतिन दावा करते रहे कि वो अपने बच्चों के राजसी जीवन शैली के खिलाफ हैं। वो चाहते हैं कि उनके बच्चे आम लोगों की तरह ही बड़े हों। पुतिन के एक अफेयर की भी खूब चर्चा होती है। दावा किया जाता है कि Olympic gold medalist gymnast Alina Kabaeva इनकी पार्टनर हैं। रिपोर्ट्स के अनुसार इनके कई बच्चे भी हैं। काबिएवा और उनके बच्चे स्विट्जरलैंड में रहते हैं सीक्रेसी में, इसलिए उनके बारे में जानकारी सार्वजनिक नहीं है। जब पुतिन ने इस संबंध के बारे में जब उनसे सवाल कर दिया गया एक बार, तब उन्होंने रिपोर्टर को झिड़क दिया था। उन्होंने तब कहा था कि मुझे ऐसे लोग कतई पसंद नहीं जो दूसरों की निजी जिंदगी में अपनी नाक घुसाते फिरते हैं। जब पुतिन अपनी फैमिली को सबसे छिपा कर रखते हैं और उन्हें आम नागरिकों की तरह जीने के लिए कहते हैं, फिर अमेरिका ने प्रतिबंध क्यों लगाए, इस सवाल पर आते हैं। 6 अप्रैल को अमेरिका ने नए प्रतिबंधों का ऐलान करते हुए एक बयान दिया। अमेरिका ने कहा कि हमें लगता है कि पुतिन की कई सारी संपत्तियां उनके परिवारजनों के नाम पर है, इसीलिए इस बार के लिस्ट में हमने उनका नाम भी रख दिया है। जिन लोगों पर प्रतिबंध लगाए गए हैं उनमें रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव का परिवार भी शामिल है। हालिया प्रतिबंध बूचा में नरसंहार के आरोपों के बाद लागू किए गए। रूस इन आरोपों से इनकार करता रहा है। उसका कहना है कि ये तस्वीरें प्लांटेड हैं, ये सब रूस को बदनाम करने के लिए जानबूझकर किया जा रहा है। हमारा बड़ी खबर सेगमेंट यहीं पर समाप्त होता है। अब चलते हैं सुर्खियों पर। पहली सुर्खी का संबंध पाकिस्तान से है। 3 अप्रैल को डिप्टी स्पीकर ने प्रधानमंत्री Imran Khan के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव को रद्द कर दिया था।
फिर पीएम की सिफारिश पर राष्ट्रपति ने नेशनल असेंबली को भंग कर दिया था। इसके बाद ये मामला पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में था। नेशनल असेंबली के भंग होने के बाद से मामला पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में था। पिछले चार दिनों से अदालत में सुनवाई चल रही थी और सात अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला सुनाने का ऐलान किया। दिन भर चली सुनवाई के बाद कोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया। कोर्ट ने भारतीय समय अनुसार आठ बजे फैसला सुनाने की बात कही थी। हालाँकि फैसला आने में एक घंटे की देरी हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने डिप्टी स्पीकर के फैसले को असंवैधानिक करार दे दिया है। नेशनल असेंबली को बहाल कर दिया है। कोर्ट ने 9 अप्रैल को नेशनल असेंबली में वोटिंग कराने का भी आदेश दिया है। कोर्ट ने यह भी कहा कि प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति को सलाह देने का अधिकार नहीं है। पाँच जजों की बेंच ने एक मत से फैसला सुनाया। जान लेते हैं फैसला आने के पहले क्या क्या हुआ है। फैसला सुनाने से पहले सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग के सचिव को अदालत परिसर में बुलाया था। जैसे ही अदालत ने फैसले का समय तय किया, वैसे ही सुप्रीम कोर्ट की सुरक्षा बढ़ा दी गई थी। फ्रंटियर कोर को भी अदालत की सुरक्षा के लिए तैनात कर दिया गया था। इस मामले की बाकी अपडेट्स आपको अगर चाहिए तो Lallantop पर आपको मिलती रहेंगी। आप हमें फॉलो करते रहिए अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर, वेबसाइट को भी। चलते हैं दूसरी सुर्खी पर, चीन से आई है। ऑस्ट्रेलियन नेशनल यूनिवर्सिटी ने एक रिसर्च पेपर पब्लिश किया है। इसमें चीनी डॉक्टर्स पर संगीन आरोप लगाए गए हैं। इसके मुताबिक डॉक्टर्स ने मौत की सजा पाए कैदियों के मरने से पहले ही उनके दिल निकाल लिए। चीनी जर्नल्स की पड़ताल के बाद ऐसे कम से कम इकहत्तर मामले मिले हैं जिनमें ब्रेन डेथ से पहले ही लोगों के शरीर से अंग निकाल लिए गए। ऑर्गन ट्रांसप्लांट की गाइडलाइंस के मुताबिक ऐसे ऐसा करने को अनैतिक माना जाता है। ये सभी मामले 1980 से 2015 के बीच के हैं। 2015 में जाकर चीन ने मौत की सजा पाने वाले कैदियों से अंग निकालने पर बैन लगाया था। उससे पहले चीन में ऑर्गन ट्रांसप्लांट का अधिकांश हिस्सा इन्हीं सजायाफ्ता कैदियों से आता था। वजह यह थी कि चीन में आम लोग अपनी इच्छा से अंगदान करने से बचते थे। चीन में डेथ पेनल्टी के डेटा को छिपाकर रखा जाता है। चीन बड़ी संख्या में अपराधियों को मौत की सजा देता है हर साल। इसी वजह से आंकड़ों में भारी फेरबदल की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। आज की तीसरी और अंतिम सुर्खी तुर्की से है। तुर्की का तुर्की की एक अदालत ने सऊदी अरब के पत्रकार जमाल खशोगजी की हत्या का केस ट्रांसफर करने का आदेश दिया है। खशोगजी अमेरिकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट के लिए काम करते थे। अक्टूबर 2018 में वो इस्तानबुल के सऊदी दूतावास में कुछ दस्तावेज लेने गए। उसके बाद वो कभी बाहर नहीं आए। दूतावास के अंदर ही कुछ एजेंट्स ने उनकी हत्या कर दी थी। इस हत्या का आरोप सऊदी क्राउन प्रिंस एमबीएस पर भी लगता है, मोहम्मद बिन सलमान। दावा यह है कि उनके इशारे पर हत्या की गई। एमबीएस इससे इनकार करते रहे हैं। खशोगजी सऊदी अरब के सत्ता प्रतिष्ठान के आलोचक थे। इसके चलते उन्हें सरकार की खूब नाराजगी झेलनी पड़ी। सितंबर 2017 में खशोगजी ने सऊदी अरब छोड़ दिया था और इसके बाद भी सरकार उनके पीछे लगी रही, लेकिन उनकी मंगेतर के फोन में पेगासस स्पाईवेयर का भी इस्तेमाल किया गया। हर गतिविधि पर इसी आधार पर नजर भी रखी जा रही थी। आखिरकार अक्टूबर 2018 में दूतावास के अंदर उनकी जान ले ली गई।
हत्या तुर्की में हुई थी, इसीलिए केस भी वहीं चल रहा था। इस मामले में सऊदी अरब के 26 लोगों को आरोपी बनाया गया था। हालांकि इन्हें कभी कटघरे में खड़ा नहीं किया जा सका क्योंकि ये लोग तुर्की छोड़ चुके थे। पिछले कुछ समय से तुर्की आर्थिक संकट से जूझ रहा है। इससे निपटने के लिए सरकार सऊदी अरब से रिश्ते सुधारना चाहती है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी अरब ने जमाल खशोगजी के केस को ट्रांसफर करने की शर्त रख दी थी। अब ये शर्त मान ली गई है। तुर्की का सरकारी बयान थोड़ा अलग है इससे। उनका कहना है कि तुर्की में केस बेनतीजा रह जाता, इसीलिए फैसला लिया गया। हम Duniyadari में जमाल खशोगजी के बारे में विस्तार से बता चुके हैं, आपको एपिसोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जाते आते एक जरूरी सूचना और आईपीएल के बारे में। आईपीएल आ गया है और साथ ही लौट आई है बमचक, जिसमें हम करते हैं आईपीएल पर मजेदार बातें। आईपीएल के दौरान Lallantop पर जुड़िए हमारे खास कार्यक्रम बमचक और क्रिकेट लाइव से। प्री मैच, मिड मैच और पोस्ट मैच तीन बार Lallantop स्पोर्ट्स की लाइव कवरेज आपको मिलेगी यहां। इसके अलावा मैच से जुड़ी बाकी जानकारियों के लिए भी जुड़े रहिए Lallantop स्पोर्ट्स से। दुनिया में मची हलचल पर हमारी नजर बनी रहेगी, आप बने रहिए Lallantop के साथ। आज के Duniyadari में बस इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी इसी उम्मीद के साथ हम विदा लेते हैं। शुक्रिया, शुभ रात्रि।